देखिए यही Practice Set नंबर 14, आइए इसको कवर किया जाए। आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होता है बच्चों, तो इसको आप लोग एक भी क्लास जो भी हम कराते हैं आप लोग मिस बस मत करिएगा, कोई भी क्लास को मिस मत करिए। अपनी तैयारी को मजबूत बनाना है तो सभी क्लास को कंप्लीट करते रहिए। देखिए पहला नंबर क्वेश्चन कर रहा है, निम्नलिखित में से किसका नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? तो वित्त आयोग के अध्यक्ष की जो नियुक्ति है वह राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। Option number B right answer. Next question second number question, Lok Sabha के अध्यक्ष को कैसे हटाया जाता है? तो देखिए लोकसभा के अध्यक्ष को लोकसभा के तत्कालीन सदस्यों के विशेष बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा हटाया जाता है। Option number A right answer. Lok Sabha के अध्यक्ष को कैसे हटाया जाता है? तो लोकसभा के तत्कालीन सदस्यों के विशेष बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा लोकसभा के अध्यक्ष को हटाया जाता है। Option number A right answer. Next question, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक का संकेतक नहीं है। तो देखिए यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, संकेतक नहीं है पूछ रहा है तो आय हो जाएगा, ठीक है। बहुआयामी निर्धनता सूचकांक का संकेतक कौन सा नहीं है? तो आय नहीं है। Option number D right answer. Next question, Tughlaq काल में बिहार की राजधानी थी। तो देखिए तुगलक के काल में बिहार की राजधानी बिहार शरीफ हुआ करती थी। Option number C right answer. Next question, प्रकाश संश्लेषण के दौरान ब-, अ, पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? देखिए तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान में पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत जल होता है। Option number A right answer हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? तो जल है। Option number A right answer. Next question, Rigveda के नौवें मंडल का संबंध किस देवता से है? तो सोम देवता से है। ऋग्वेद के नौवें मंडल का संबंध किस देवता से है? तो सोम देवता से है। Option number D right answer. Next question, National Herald अखबार के संस्थापक निम्न में से कौन थे? तो देखिए जवाहरलाल नेहरू थे। जवाहरलाल नेहरू नेशनल हेराल्ड अखबार के संस्थापक हुआ करते थे। Option number B right answer हो जाएगा। नेशनल हेराल्ड अखबार के संस्थापक कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू थे। Next question 8 number question, प्राथमिक इंद्रधनुष में क्या होता है? प्राथमिक इंद्रधनुष में क्या होता है? तो देखिए दो बार अपरावर्तन और एक बार कुल आंतरिक परावर्तन होता है। Option number A right answer. प्राथमिक इंद्रधनुष में दो बार अपरावर्तन और एक बार कुल आंतरिक परावर्तन होता है। Option number A right answer. Next question 9 number question, mustard gas का उपयोग किया जाता है। तो देखिए मस्टर्ड गैस का जो उपयोग है वह किया जाता है आप लोग का रासायनिक युद्ध में किया जाता है। Option number B right answer. Mustard gas का उपयोग रासायनिक युद्ध में किया जाता है। Option number B right answer. Next question, Bharat में सबसे पहले सोने के सिक्के किनके द्वारा जारी किए गए थे? तो देखिए हिंद यूनानी के द्वारा भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के जो है जारी किए गए थे। Option number B right answer हो जाएगा। भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के हिंद यूनानी के द्वारा जारी किए गए थे। Option number B right answer. Next question 11 number question, कह रहा है सूची वन को सूची टू के साथ सही सुमेलित करना है, यानी कि मैच करना है। तो आइए इसको मैच किया जाए। देखिए एक साइड सूची वन में स्थल का नाम दिया गया है और दूसरी साइड दिया गया है उत्खननकर्ता का नाम, ठीक है। तो देखिए लोथल का आप लोग का रंगनाथ राव होगा, सामने दिया गया है। बनावली का हो जाएगा रविंद्र सिंह बिष्ट, तीन नंबर। मोहनजोदड़ो का हो जाएगा आप लोग का रखाल दास बनर्जी, फिर रोपड़ का हो जाएगा यज्ञदत्त शर्मा। तो सामने सबका राइट आंसर क्या हो गया, वन थ्री टू फोर, ठीक है, one three two four right answer. तो देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है वन थ्री टू फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे अजात शत्रु के लोकप्रिय उपनाम से जाना जाता है? तो देखिए अजात शत्रु के लोकप्रिय उपनाम से किसे जाना जाता है? सही आंसर हो जाएगा देखिए किसे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को जाना जाता है। Option number D right answer हो जाना, ठीक है। निम्न में से किसे अजात शत्रु के लोकप्रिय उपनाम से जाना जाता है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अजात शत्रु के लोकप्रिय उपनाम से जाना जाता है। Option number D right answer. Next question thirty number question, शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस राजनीतिक विचारक ने दिया? शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस राजनीतिक विचारक ने दिया? तो सही आंसर हो जाएगा मॉन्टेस्क्यू ने दिया था। Option number C right answer Montesquieu. Next question forty number question कह रहा है निम्नलिखित में से किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया है? तो किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया था? तो जस्टिन एस, जस्टिन एस हिदायतुल्ला हो जाएगा। Option number A right answer हो जाएगा, ठीक है, जस्टिन एस हिदायतुल्ला होगा, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। कह रहा था क्वेश्चन कि निम्न में से किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया है? तो राष्ट्रपति के रूप में भी जो न्यायाधीश ने काम किया था वो थे justice M Hidayatullah, justice M Hidayatullah. Next question fifty number question कह रहा है लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसे प्रस्तुत, प्रस्तुत करती है? तो देखिए लोकसभा के अध्यक्ष को प्रस्तुत करती है। लोक लेखा जो समिति है अपनी रिपोर्ट जो है लोकसभा के अध्यक्षों को प्रस्तुत करती है। Option number D right answer. Next question, पराबैंगनी किरण, एक्स किरणें, सूक्ष्म किरणें एवं गामा किरणों का तरंग दैर्ध्य को आरोही क्रम में सजाइए। तो इनके तदन-, तरंग दैर्ध्य को आरोही क्रम में अरेंज करना है। तो देखिए पहले हो जाएगा आप लोग का सूक्ष्म किरणें, फिर पराबैंगनी किरणें, एक्स किरणें, उसके बाद होगा गामा किरणें, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question seventy number question, Bihar में कैदियों के द्वारा नंगी हड़ताल, नंगी हड़ताल किस आंदोलन के दौरान किया गया? बिहार में कैदियों के द्वारा नंगी हड़ताल किस आंदोलन के दौरान किया गया था? तो सही आंसर हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान किया गया था। Option number C right answer होगा। बिहार में कैदियों के द्वारा नंगी हड़ताल जो है यह सविनय अवज्ञा के अन-, अ, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान में किया गया था। Option number C right answer होगा। Next question eighty number question, अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में निम्न में से कौन शामिल नहीं है? तो देखिए अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत में आने वाले क्षेत्रों में निम्न में से कौन शामिल नहीं है? देखिए कह रहा है कि शामिल नहीं है, इसको ध्यान दीजिएगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका Sindh, option number C right answer. अस्थायी बंदोबस्ती के अंतर्गत, अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में कौन शामिल नहीं है? तो सिंध जो है यह शामिल नहीं है, option number C right answer. Next question 90 number question कह रहा है अगस्त घोषणा निम्न में से किसके द्वारा की गई? अगस्त घोषणा निम्न में से किसके द्वारा की गई? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अगस्त घोषणा जो है यह लॉर्ड मॉन्टेग्यू के द्वारा की गई थी, option number C right answer हो जाएगा। अगस्त घोषणा लॉर्ड मॉन्टेग्यू के द्वारा की गई थी, option number C right answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर क्वेश्चन कह रहा है 20 नंबर क्वेश्चन की मिलान कीजिए। तो आइए इसको देखिए, मिलान करना है सूची 1 को सूची 2 के साथ मिलान करके इसके बाद राइट आंसर बतलाना है। तो देखिए कह रहा है हम लोग का मैग्नीशियम, तो देखिए मैग्नीशियम का आप लोग का टेल्क हो जाएगा, देखिए 4 नंबर होगा। फिर पोटेशियम, तो पोटेशियम का हो जाएगा नाइटर, थर्ड नंबर। कैल्शियम का हो जाएगा आप लोग का फास्फोराइड, 2 नंबर होगा। फिर 1 नंबर में हो जाएगा आपका का जो लास्ट वाला बचा है मैग्नीज, तो मैग्नीज का क्या हो जाएगा पायरोल्यूसाइड। तो यहाँ पर लिख दीजिए आप लोग का कौन सा 1 नंबर। तो आपका राइट आंसर क्या हो गया, देखिए 4 3 2 1, 4 3 2 1 आपका राइट आंसर हो गया। देखिए ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है 4 3 2 1, option number A right answer हो जाएगा। Next question thirty twenty one number question कर रहा है द वे आउट पैम्फलेट किसके द्वारा प्रकाशित किया गया? तो देखिए द वे आउट पैम्फलेट जो है यह सी राजगोपालचारी के द्वारा प्रकाशित किया गया था, option number C right answer हो जाएगा। Next question 22 number question, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किस संधि से समाप्त हुआ था? तो देखिए प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो है यह सालाबाई की संधि से समाप्त हुआ था, option number C right answer हो जाएगा सालाबाई की संधि। Next question 23 number question, Nadir Shah का आक्रमण किस मुगल बादशाह के काल में हुआ था? तो देखिए नादिर शाह का जो आक्रमण है यह मोहम्मद शाह के दौरान में हुआ था, मोहम्मद शाह बादशाह के काल में हुआ था, option number D right answer हो जाएगा। नादिर शाह का आक्रमण जो है यह मोहम्मद शाह मुगल बादशाह के काल में हुआ था, option number D right answer. Next question, किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था? तो सही आंसर इसका हो जाएगा लाहौर सत्र, option number B right answer. कह रहा था किस कांग्रेस सत्र, तो लाहौर के कांग्रेस सत्र में, लाहौर कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने की अधिकार जो है दिया गया था, option number B right answer हो जाएगा। Next question 25 number question, G का मान सबसे कम या शून्य क्या होता है? तो देखिए कहाँ पर होता है ये आप लोगों को बहुत बार हम पढ़ा चुके हैं। जी का मान जो है सबसे कम या फिर शून्य जो है पृथ्वी के केंद्र में होता है, option number B right answer हो जाएगा। Next question 26 number question, द्रव्यमान दुगना करने में गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए द्रव्यमान दुगना करने में गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो गतिज ऊर्जा जो है दुगना हो जाता है। Option number A right answer. Next question, किस गैस को स्ट्रेजर गैस भी कहते हैं? किस गैस को स्ट्रेजर गैस भी कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा जीनॉन गैस को स्ट्रेजर गैस भी कहा जाता है। Option number C right answer. Next question 28 number question करा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि वह बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे? तो अनुच्छेद 355 के तहत भारतीय संविधान के अनुच्छेद 355 के अंतर्गत में भारत सरकार का दायित्व है कि वह बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे। Option number B right answer. Next question 29 number question, घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थ अर्थव्यवस्था पर जो है मुद्रा आपूर्ति की में वृद्धि की प्रभाव पड़ता है। घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि का जो होता है प्रभाव पड़ता है। Option number B right answer. Next question thirty number question कह रहा है कि भारत के किस शहर में अटाला मस्जिद स्थित है? तो भारत के जौनपुर शहर में अटाला मस्जिद स्थित है। Option number C right answer. Next question, किस गवर्नर के समय में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध संपन्न हुआ था? तो लॉर्ड डलहौजी के समय में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध जो है संपन्न हुआ था। ऑप्शन नंबर बी सी और सॉरी ऑप्शन नंबर सी जो है लॉर्ड डलहौजी है। Option number C right answer होगा। Next question thirty two number question, Mahalwari व्यवस्था किसके द्वारा लागू किया गया था? तो हाल्ट मैकेंजी के द्वारा, हाल्ट मैकेंजी के द्वारा महालवाड़ी व्यवस्था जो है लागू किया गया था। Option number C right answer. Next question thirty three number question, राज्यपाल के द्वारा जारी किए गए अध्यादेश की स्वीकृति की आवश्यकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देखिए विधानसभा होना चाहिए। हाँ देखिए ऑप्शन नंबर डी में है हम लोग का विधानसभा, यही होगा राइट आंसर। राज्यपाल के द्वारा जारी किए गए अध्यादेशों की स्वीकृति की आवश्यकता है तो विधानसभा को option number D right answer. Next question thirty four number question कह रहा है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा राज्यों को सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग, अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के लिए शैक्षणिक संस्थानों में आरक्षण प्रदान करने हेतु विशेष उपबंध बनाने की शक्ति प्रदान की गई है? तो किस संविधान संशोधन के द्वारा पूछ रहा है? सही आंसर हो जाएगा तिरानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2005 के द्वारा। Option number B right answer. साथियों इसका हम आप लोगों को टेलीग्राम पर फ्री में पीडीएफ भी देते हैं, तो आप लोग पीडीएफ जरूर आप लोग टेलीग्राम से जरूर ज्वाइन होकर ताकि आप लोग पीडीएफ लेकर के एक बार अच्छे से आप लोग खुद से रिवीजन भी कर सकें, ठीक है। तो आगे बढ़िए, कह रहा है थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, विधान परिषद की कुल सदस्यों में से कितना सदस्य राज्य में रह रह के स्नातकों द्वारा निर्वाचित होते हैं? देखिए यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, इसको काट दीजिए, ठीक है। फिर से एक बार आप क्वेश्चन पढ़िए। कह रहा है क्वेश्चन, विधान परिषद के कुल सदस्यों में से कितना सदस्य राज्य में रहे स्नातकों द्वारा निर्वाचित होते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा इसका कुल सदस्य जो है वन बाई ट्वेल्व का, option number A right answer, कुल सदस्य का one by twelve. Next question thirty six number question, मंदिर निर्माण कला का जन्म किस काल में हुआ था? मंदिर निर्माण कला का जो जन्म है यह किस काल में हुआ था? सही आंसर हो जाएगा गुप्त काल में हुआ था। Option number C right answer. मंदिर निर्माण कला का जो जन्म है यह गुप्त काल में हुआ था। Option number C right answer. Next question thirty seven number question, Megasthenes के अनुसार मौर्यकालीन समाज में किस वर्ग का अस्तित्व नहीं था? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा आप लोगों का ब्राह्मण। Option number C right answer. ठीक है, मेगास्थनीज के अनुसार मौर्यकालीन समाज में किस वर्ग का अस्तित्व नहीं था? तो ब्राह्मणों का। Option number C right answer. Next question thirty eight number question, प्रच्छन्न या छिपी हुई बेरोजगारी का अर्थ है। तो देखिए प्रच्छन्न या फिर छिपी हुई बेरोजगारी का जो अर्थ है वह श्रमिक की सीमांत उत-, उत्पादकता शून्य है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रच्छन्न या फिर छिपी हुई बेरोजगारी का अर्थ क्या होता है? तो श्रमिक की सीमांत उत-, उत्पादकता शून्य है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। Next question thirty nine number question, प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? सही आंसर हो जाएगा क्षिप्रा नदी के किनारे जो है प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर जो है स्थित है। प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर जो कहाँ पर स्थित है? तो क्षिप्रा नदी के किनारे में स्थित है। Option number D right answer. Next question forty number question, निम्नलिखित में से कौन घुमक्कड़ जनजाति नहीं है? निम्नलिखित में से कौन घुमक्कड़ जनजाति नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा पिग्मी। पिग्मी जो है यह घुमक्कड़ जनजाति नहीं है और ये फिर कजाक, लेप्चा और मसाई ये सब घुमक्कड़ जनजाति है। Next question forty one number question, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित जनजातियों में कौन सबसे बड़ा समूह है? देखिए 2011 का जनगणना बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इससे हर बार क्वेश्चन पूछता है। इस बार बिहार दरोगा में भी लगभग 5 से 6 क्वेश्चन पूछे हुए हैं सिर्फ 2011 की जनगणना से। ठीक है, तो आप लोग 2011 की जनगणना से हर क्वेश्चन को रिपीट कर जाइए, याद कर जाइए। ठीक है, इसको एक भी मिस मत करिएगा। करेक्ट 41 नंबर क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित जनजातियों में कौन सबसे बड़ा समूह है? तो देखिए Bhil, option number A right answer हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित जनजातियों में पूछ रहा था, तो देखिए भील जो है, भील जनजाति यह सबसे बड़ा समूह है, भील जनजाति का सबसे बड़ा समूह है 2011 की जनगणना के अनुसार। Next question 42 number question कह रहा है कि शीत ऋतु में भारत के उत्तरी भाग में वर्षा होती है। तो शीत ऋतु में भारत के उत्तरी भाग में वर्षा होती है, वह जो है पश्चिमी विक्षोभ से होती है। Option number B right answer. Next question 43 number question, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भूमि बंधित है? कौन सी नदी जो है भूमि बंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा लूनी नदी जो है यह भूमि बंधित है। Option number C right answer. Next question 44 number question, निम्न में से कौन सा भारत में, निम्न में से कौन सा भारत में निर्वनीकरण का प्रभाव नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन नहीं है? तो देखिए शहरीकरण जो है, शहरीकरण कह रहा था क्वेश्चन की निम्न में से कौन सा भारत में निर्वनीकरण का प्रभाव नहीं है? तो शहरीकरण जो है यह भारत में निर्वनीकरण का प्रभाव नहीं है। Option number B right answer. Next question 45 number question, carbon credit की शुरुआत कहाँ से हुई? कार्बन क्रेडिट की शुरुआत जो है यह कहाँ से हुई? सही आंसर हो जाएगा क्योटो प्रोटोकॉल से हुई। कहाँ से? क्योटो प्रोटोकॉल से कार्बन क्रेडिट की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन 46 नंबर क्वेश्चन कह रहा है सुमेलित कीजिए। देखिए एक साइड सूची 1 है, एक साइड सूची 2 है, इसको सुमेलित करना है। तो देखिए इसको आप लोग राइट अगर सुमेलित करिएगा तो आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए हम आंसर बतला दे रहे हैं आपको, धोबक सोडा का हो जाएगा तीसरा नंबर, एक साइड आंसर लिख दीजिए 3। फिर खाने वाला सोडा का हो जाएगा आप लोग का चौथा number N A S N A H C O three, ठीक है, चौथा नंबर है। फिर विरंजक चूर्ण का हो जाएगा आप लोग का सेकंड नंबर होगा विरंजक चूर्ण का, 2 नंबर लिख लीजिए। लास्ट में बच रहा है डी नंबर, तो जाहिर सी बात है एक बच रहा है तो एक ही होगा। तो 3 4 2 1 आपका राइट आंसर हो गया। देखिए ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है 3 4 2 1, कुट नंबर ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 47 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस रंग का प्रकीर्णन सबसे ज्यादा होता है? किस रंग का प्रकीर्णन सबसे ज्यादा होता है? सही आंसर हो जाएगा बैगनी का, option number D right answer हो जाएगा। बैगनी रंग का प्रकीर्णन जो है यह सबसे ज्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोलिक ब्रेक किस नियम पर आधारित होता है? हाइड्रोलिक ब्रेक जो होता है वह कौन से नियम पर आधारित होता है? तो देखिए पास्कल के नियम पर आधारित होता है। हाइड्रोलिक ब्रेक पास्कल का नियम पर आधारित होता है। Option number B right answer. Next question 49 number question, radio एक्टिवता की खोज किसने की? ठीक है, रेडियो एक्टिवता की जो खोज है वह किसने की थी? सही आंसर हो जाएगा हेनरी बेकुलर ने की थी। हेनरी बेकुरल ने की थी रेडियो एक्टिवता की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन 50 नंबर क्वेश्चन कह रहा है ज्वार पैदा करने वाला बल निम्नलिखित में से किन दो बलों के बीच में का अंतर है? ठीक है, ज्वार पैदा करने वाला बल निम्नलिखित में से किन दो बलों के बीच का अंतर है? तो सही आंसर हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण खिंचाव तथा केंद्रीय त्याग बल, इन दोनों के बीच का जो होता है option number D right answer हो जाएगा। ठीक है, ज्वार पैदा करने वाला बल निम्नलिखित में से किन दो बलों के बीच का अंतर होता है? तो देखिए ज्वार पैदा करने वाला बल जो है यह किनके किनके बीच के अंतर का होता है? तो गुरुत्वाकर्षण खिंचाव और फिर केंद्रीय त्यागी बल के बीच का होता है ज्वार पैदा करने वाला बल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए साथियों, यहाँ पर हम लोग का क्वेश्चन खत्म हो गया। 50 टोटल क्वेश्चन था एक सेट में। और यह इससे देखिए, इससे जितने भी रिलेटेड आप लोग के स्मरणीय तथ्य दे सकते थे क्वेश्चंस के हिसाब से आप लोगों को टोटल स्मरणीय तथ्य हम आप लोगों को पीडीएफ में उपलब्ध कराते हैं। देखिए टोटल यहाँ तक स्मरणीय तथ्य है, आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। इसमें टोटल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप लोगों के नोट करके लिखे रहते हैं। तो आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइए ताकि आप लोग एक बार अच्छे से पढ़ करके और खुद से एक बार रिविजन भी कर लीजिएगा ताकि आप लोग की तैयारी जो है मजबूत हो पाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपने अच्छे से तैयारी करिए, रिविजन करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।